Hello everyone, welcome to my channel. So aam का सीज़न आ चुका है और जैसा कि आप देख भी सकते हैं, हम यहाँ पे जो है आम की खट्टी मीठी चटनी बना रहे हैं, जिसे हम आम की लौंजी भी कहते हैं। और ये जो है कच्चे वाले आम जिसे हम कैरी कहते हैं उससे बनाया जाता है। तो चलिए हम इसकी इजी सी रेसिपी की ओर चलते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे हाफ़ के जी आम ले लेंगे कच्चे वाले और इसे हम अच्छे से पहले वॉश करके फिर पील ऑफ करके और अपने जैसा शेप आप चाहे उस शेप में हम इसे कट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये आम जो है बिल्कुल कच्चे हैं। अब इसे हम पील ऑफ करके देखेंगे। तो मैंने यहाँ पे इसे पील ऑफ करके और मुझे जिस शेप में पसंद था लंबा लंबा, तो मैंने उसे उसी हिसाब से कट कर दिया है। यहाँ पे कुछ जो छोटे वाले आम थे वो थोड़े से पके हुए थे, बट कोई नहीं, खट्टा मीठा खाने में काफ़ी अच्छा लगेगा। तो चलिए हम इसे अब बनाने की ओर चलते हैं। तो सबसे पहले हम कढ़ाई को गर्म कर लेंगे और कढ़ाई जैसे ही गर्म हो जाए तो उसमें हम टू से three spoon mustard oil add करेंगे। ऑयल आप अपने पसंद का कोई भी ऐड कर सकते हैं, जो भी आप घर में खाना प्रेफर करते हो। और आप देख सकते हैं ऑयल से धुआं निकल रहा है, तो हम फ्लेम को करेंगे ऑफ। उसके बाद हम इसमें पचफोरन ऐड करेंगे। पचफोरन उसके बाद हम इसमें जो है दो तेज़पत्ता और दो सूखी लाल मिर्च को हम तोड़ के ऐड कर देंगे। पचफोरन में आपका जो है वो कलौंजी, सौंफ, मेथी, जीरा और सरसों के दाने हैं। और यहाँ पे हम एक छोटी पिंच हींग और ऐड करेंगे। उसके बाद फिर हम यहाँ पे सारे आम जो है वो इसमें हम ऐड कर देंगे। हम फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे इस टाइम, क्योंकि आप देख सकते थे तो तेल से काफ़ी धुआं निकल रहा था। अब इसे हम काफ़ी अच्छे से स्टर कर देंगे। एक बार ये अच्छे से स्टर हो जाए फिर हम इसमें अपने हिसाब से पानी ऐड करेंगे। तो चलिए इसको हम पहले एक बार अच्छे से मिला देते हैं। फ्लेम हम बिल्कुल लो ही रखेंगे। तो अब हम यहाँ पे जो है वो नमक ऐड करेंगे। नमक अब बिल्कुल कम ऐड करें, क्योंकि हमें यहाँ पे जो है वो रॉक सॉल्ट भी ऐड करना है और चाट मसाला भी, जिसमें ऑलरेडी नमक होता है। तो मैंने यहाँ पे बिल्कुल हाफ टेबल स्पून नमक लिया है। और इसके बाद हम यहाँ पे जो है बड़े वाले ग्लास से ग्लास पानी लेंगे। मुझे ये थोड़ी सी ग्रेवी वाली चाहिए, इसलिए मैंने पानी थोड़ा सा ज़्यादा ऐड किया है। अगर आपको बिल्कुल ही थिक चाहिए ना तो पानी आप कम ऐड करें। उसके बाद अब जो है हम यहाँ पे लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए कवर करके इसे रख देंगे। वैसे आप बीच में थोड़ा चेक भी कर लें, क्योंकि ओवर कुक नहीं होना चाहिए। वैसे जैसा आपको पसंद हो, बहुत लोग ओवर कुक पसंद है तो वो भी अच्छा लगता है खाने में। तो चलिए हम एक बार चेक कर लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये बहुत हद तक जो है ना वो पक चुका है। एक बार मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से मैश हो चुका है, कुछ कुछ इसके पल्प बिल्कुल अच्छे से निकल चुके हैं। तो अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे हल्दी, जो बिल्कुल ही ऑप्शनल है। उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे काश्मीरी रेड चिली पाउडर, इससे इसका कलर काफ़ी अच्छा आएगा। उसके बाद वन टीस्पून हम गरम मसाला ऐड करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे बिल्कुल हाफ टी स्पून जीरा पाउडर ऐड करेंगे।
एंड देन हम यहाँ पे ऐड करेंगे हाफ टी स्पून से भी कम काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च का पाउडर बिल्कुल ऑप्शन है। और यहाँ पे मैंने जो है मेजरिंग कप से हाफ कप गुड़ लिया है, जिसे हम जैगरी भी कहते हैं। गुड़ जो है इसमें थोड़ा ज़्यादा भी लग सकता है, डिपेंड करता है आपके टेस्ट पे और आम पे। अगर आम बहुत ज़्यादा खट्टा हुआ तो फिर आपको एक बार टेस्ट करके फिर उसमें आप गुड़ थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं। वैसे मैं जो इसे है उसमें चीनी भी ऐड करूँगी। आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे से पक चुका है। तो फिर से इसे जो है हम मुश्किल से पाँच मिनट के लिए गुड़ जिससे कि पक जाए तो पाँच मिनट के लिए हम लो फ्लेम पे इसे हम कवर करेंगे। उसके बाद हम कवर करने के बाद इसको हम अच्छे से मिला देंगे और तो फिर हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। फ़िलहाल हम जो है इसमें चार चम्मच चीनी ऐड करेंगे बस इसके टेस्ट को बैलेंस करने के लिए। और हम यहाँ पे ऐड करेंगे तकरीबन वन टीस्पून रॉक सॉल्ट, जो मैंने पहले ही बताया था। इसीलिए हम यहाँ पे जो वाइट वाला नमक, जो रेगुलर नमक होता है वो कम ऐड करेंगे। इन सबको एक बार हम पहले अच्छे से स्टर कर दें। स्टर करने के बाद हम इसे फ्लेम लो करके मुश्किल से पाँच मिनट के लिए कवर करेंगे, जिससे कि गुड़ जो है वो एक बार अच्छे से पक जाए, चीनी भी अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो चलिए इसे हम कवर कर देते हैं पाँच मिनट के लिए। तो पाँच मिनट हो चुका है, हम चेक करते हैं, काफ़ी अच्छे से ये बॉईल हो रहा है। और हम यहाँ पे ऐड करेंगे चाट मसाला, जो इसका सबसे मेन इंग्रेडिएंट है। तो अगर ये आपके पास है तो ये बिल्कुल ही आप ऐड करें, बिल्कुल भी इसे आप स्किप ना करें। चाट मसाला मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून ऐड किया है। एक बार हम इसे अच्छे से मिला देंगे। और इसकी जो ग्रेवी है, जैसे कि मैंने आपको पहले ही कहा था मुझे थोड़ी सी इसे ग्रेवी वाली चाहिए, बट ये थोड़ा ज़्यादा है, इसे हम हाई फ्लेम पे थोड़ा सा ड्राई करेंगे। और आपको जैसे मैंने पहले ही कहा था, अगर आपको ग्रेवी वाली नहीं चाहिए तो आप पानी बिल्कुल कम ऐड करिएगा, हाफ ग्लास काफ़ी होगा। तो ये पक तो पहले ही चुका है, आप देख सकते हैं इसके पल्प काफ़ी अच्छे से निकल चुके हैं। तो एक बार हम इसे हाई फ्लेम पे रखेंगे और आप पहले से देख सकते हैं ये काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो चुका है। आप इसके पल्प भी देख सकते हैं। अब फ्लेम को हम करेंगे ऑफ और एक सर्विंग बोल में इसे हम निकालेंगे। मुझे एग्जैक्टली ऐसा ही चाहिए था। तो चलिए ये आम की खट्टी मीठी चटनी जो है बनके तैयार है। और एक बार मैं आपको इसका दिखाती हूँ, इसके पल्प कितने अच्छे से निकल चुके हैं और काफ़ी अच्छा भी लग रहा है ये देखने में, है ना। तो अब हम इसे जो है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट बॉक्स में बताएं ये देखने में कितना सही लग रहा है। तो आप जल्दी से फटाफट ट्राई करें, कमेंट बॉक्स में बताएं। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। Thanks for watching. Please like, share and subscribe. Have a nice day.